नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है शम्मी और आप देख रहे हैं HP STUDIES चैनल को। दोस्तों, Himachal Pradesh HRTC conductor 2022-23 exam के लिए क्लासेस जो हैं हमने स्टार्ट कर दी हैं, तो आपको अब कंटिन्यूसली हमारे साथ जुड़े रहना है। अगर मैं रिसेंटली जो रिक्रूटमेंट हुई थी एचआरटीसी कंडक्टर की, HPSSC ने ही कंडक्ट करवाई थी, उसकी बात करूं तो 73 स्टूडेंट्स जो हैं हमारे जो हैं उन्होंने इस एग्ज़ाम को क्वालिफाई किया था। तो उनके किस हिसाब से तैयारी करने का जो पैटर्न था और जो अप्रोच थी उसके बारे में मैं सबसे पहले तो एक या दो मिनट्स में चर्चा कर लेता हूँ, क्योंकि जो स्टूडेंट्स ऑलरेडी एग्ज़ाम्स को क्रैक कर चुके हैं उनकी स्ट्रेटजी क्या थी, वो कैसे कैसे काम करते थे ताकि उनको सफलता मिल सके, उसके ऊपर काम करना अति आवश्यक होता है। तो सबसे पहले क्या होता था कि एचआरटीसी का एग्ज़ाम जो है एचआरटीसी ही कंडक्ट करवाता था, तो पैटर्न भी अलग रहता था और भी काफ़ी सारी चीज़ें जो हैं अलग होती थी। लेकिन जब से HPSSC जो है, यानी कि पिछला एग्ज़ाम जो है HPSSC ने ही कंडक्ट करवाया था, तो अब obviously syllabus as well as pattern जो है HPSSC के ही हिसाब से होगा। तो पहले 170 क्वेश्चंस आए थे, लेकिन अब 200 क्वेश्चंस आएंगे, जिसमें 80 क्वेश्चंस जो होंगे वो दोस्तों नॉर्मली जो Hindi, English, HP GK, reasoning, current affairs वगैरह वगैरह जो है उससे रिलेटेड होगा। और 120 क्वेश्चंस लगभग आपको history, geography, polity, economy, science यहाँ से देखने को मिलेंगे। इसको हम जीएस बोलते हैं। तो सबसे बड़ा पार्ट यही रहने वाला है। तो हम इसके लिए कैसे तैयारी करेंगे, सबसे अच्छा तरीका क्या होता है, पिछले पाँच से दस सालों के HPSSC के जितने भी क्वेश्चन पेपर्स हैं उनको एक बार ज़रूर देखो, देखो कि कैसे कैसे क्वेश्चन ये पूछते हैं, चाहे कोई भी सब्जेक्ट हो, चाहे यहाँ पे जो आप देख रहे हैं रीजनिंग ही क्यों ना हो, रीजनिंग के भी पाँच से दस क्वेश्चंस आएंगे। तो आपको इसके ऊपर अच्छे से काम करना है। और मैं अपनी बात करूँ तो पिछले दो या तीन सालों में लगभग दस के आसपास एग्ज़ाम्स जो हैं उन्हें क्रैक कर चुका हूँ। अभी गवर्नमेंट जॉब पर हूँ, तो आपको अच्छे से गाइड कर सकता हूँ आगे कैसे कैसे आपको तैयारी करनी है और कैसे नहीं। बस आप जुड़े रहे और अगर कोई भी आपका डाउट हो तो हमें ज़रूर व्हाट्सएप करिए nine eight one six four zero one seven six seven. तो अब ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करूँगा, हालांकि ये वेस्टेज ऑफ टाइम नहीं थी, मैं एक आपको गाइडेंस ही दे रहा था, लेकिन कुछ स्टूडेंट्स जो हैं उन्हें सिर्फ कंटेंट से मतलब होता है, तो उनके लिए मैं इस वीडियो को स्टार्ट कर रहा हूँ। पहला क्वेश्चन है और रीजनिंग सेक्शन जो है इससे स्टार्टिंग कर रहा हूँ। तो रीजनिंग के क्वेश्चंस देखिए ज़रा कैसे कैसे बनते हैं। ACF है यहाँ पे, फिर उसके बाद GIL है, उसके बाद CEH है, तो कैसे आगे क्या होगा। तो अब आपको कैसे कैसे देखना होता है।
तो देखिए ध्यान से क्या हो रहा है। ए जो है फर्स्ट होता है, सी जो है ये थर्ड होता है और एफ जो है ये सिक्स होता है। ये वाले आगे यहाँ पे। अब जी I L जो है इसको कैसे देखा जाता है, सेवन होता है जी और आई जो है नाइन होता है और एल जो है ये ट्वेल्व होता है। तो एक से सात बनाए जा रहे हैं, छः ऐड किया जा रहा है, तीन से नौ बनाए गए हैं, छः ऐड किया गया है और छः से बारह बनाए गए हैं, छः ऐड किया गया है। तो आगे भी हम ऐसे ही करेंगे। सी जो है तीन है तो इसमें तीन जोड़ेंगे, क्या बनेगा, छः, यानी कि एफ बन जाएगा। ई जो है पाँच होता है तो आठ, यानी कि एच, और एच जो है ये आठ ही है तो यहाँ पे छः जोड़ेंगे चौदह, यानी कि एन, ठीक है। एफ एच एन जहाँ भी है इसको हम चूज़ कर सकते हैं। अगर यहाँ पे पैटर्न जो है सिंपली तीन का पूछा होता, लेकिन यहाँ पे छः का पूछा जा रहा है, तो ये मैंने एक तरीका आपको बताया, ठीक है। ज़रूरी नहीं कि छः ही पूछा जाएगा, हो सकता है तीन पूछ लिया जाए आगे किसी एग्ज़ाम में। तो अब छः छः ऐड करते जाओ, सी तीन है तो इसमें छः जोड़ेंगे नौ बन जाएगा, आई सभी में आई है। उसके बाद ई जो है फाइव पर है और छः जोड़ेंगे ग्यारह, और ग्यारह जो होता है के में होता है, तो जहाँ जहाँ भी के है उसको रखो, बाकियों को रिमूव कर दो। रिमूव करना आना चाहिए आपको, इससे टाइम काफ़ी सेव होता है। एच है आठ है तो इसमें छः जोड़ेंगे एन बन जाएगा, तो सिर्फ यहाँ पे एन है यहाँ पे नहीं है, इसको काट दो, तो बी ऑप्शन बिल्कुल सही है। अब मैं ये पहला क्वेश्चन था इसलिए काफ़ी ज़्यादा टाइम मैंने लिया। अब मैं नेक्स्ट जो है बिल्कुल आपको सटीक तरीके से बताऊंगा, बिल्कुल फास्ट तरीके से। अब यहाँ पे ये जो है ये क्वेश्चन आता ही आता है, मतलब HPSSC जो है इस क्वेश्चन को पूछता ही पूछता है, क्वेश्चन पक्का है। तो ये ब्लैंक्स जो हैं इनको फिल करना होता है और सीरीज़ बनानी होती है, रिपीटेड सीरीज़। तो जब आप ध्यान से पढ़ेंगे, सबसे पहले तो हमें देखना होता है कि जो स्टार्टिंग की है कैसे बन रही है, ए बी सी ए। अब सारे ऑप्शंस में भर के देखिए आगे जो ब्लैंक है, तो फर्स्ट फर्स्ट ही भरा जाएगा हर एक का, ठीक है। तो ए बी सी ए आ गया। अब उसके बाद सी बी सी ए कुछ गड़बड़ लग रही है, अब इसको भर के देखिए, ए बी सी ए, उसके बाद बी बी नहीं गड़बड़ है, उसके बाद A B C A, A B C A, A B C A, ये चल रहा है, ठीक है। तो आपको इस तरीके से देखना है। सपोज करिए यहाँ पे जो ब्लैंक है फर्स्ट, इसमें भरिए आप ये वाला ए, तो आ रहा है A B C, A B C A, उसके बाद ए बी और सेकंड वाला तो यहाँ पे आशा करता हूँ आपको समझ आ गया होगा कि सीरीज़ कैसे बन रही है। तो A B C A B C A A B B C A A B B C C A. अगर समझ ना आया हो तो दोस्तों आप यूट्यूब पर इसके बारे में ज़रूर देखिए, या फिर जो बुक आपके पास है रीजनिंग की उसमें ज़रूर देखिए। अल्फ़ाबेट सीरीज़ जो है उसका ये एक क्वेश्चन है। उसके बाद बॉम्बे जो है इसको कैसे लिखा जा रहा है, इसको M by by M by M by के रूप में लिखा जा रहा है। तो पूछा गया तमिलनाडु कैसे लिखा जाएगा, तो इसमें सिंपली तीसरा उठाया जा रहा है और छठा उठाया जा रहा है, ठीक है। माई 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 इसको रिपीट किया जा रहा है। अगर ये नो अल्फ़ाबेट्स वाला एक वर्ड होता तो हो सकता है नाइन्थ भी उठा लिया जाता। तो यहाँ पे आप देखो थर्ड है एम, सिक्स्थ है एन और नाइन्थ है यू. तो ये एम एन यू जहाँ भी आएगा वहाँ आंसर हो जाएगा, तो भी ऑप्शन सही है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे सीरीज़ दी गई है सात नौ पंद्रह इक्कीस की, जो मतलब अलग है तीन में से, जो एक है उसको फाइंड आउट करना है। नौ तीन से डिवाइड हो जाता है, पंद्रह भी तीन से डिवाइड हो जाता है और इक्कीस भी तीन से डिवाइड हो जाता है, रह गया सात, तो यही इसका सही आंसर है। साइंस के क्वेश्चंस स्टार्ट होते हैं। पोलियामाइड जो है इसका दूसरा नाम है नायलॉन, तो ये ऑप्शन सही है। नायलॉन को ही पोलियामाइड बोला जाता है और ये साइंस के बहुत ही रिपीटेड क्वेश्चंस हैं जो कंडक्टर के एग्ज़ाम में भी आएंगे आगे जो एग्ज़ाम आपका होगा। A gas first enters into the blood and then leaves it by the process of, मतलब सपोज करिए कि आ, कोई भी गैस है जो ब्लड में एंटर होगी तो एंटर तो हो गई लेकिन बाहर आने की भी उसकी प्रोसेस होती है, तो उस प्रोसेस को क्या बोलते हैं, डिफ्यूज़न बोला जाता है। तो इसका ए ऑप्शन बिल्कुल सही है। एकमात्र सांप जो कि घोंसला जो है बनाता है, तो कौन सा होता है, तो ये होता है दोस्तों किंग कोबरा, मतलब अंडे वगैरह जो है यहाँ पे ये प्रोड्यूस करता है, तो किंग कोबरा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है अ ग्लास टम्बलर, जो ग्लास चटक है कोई भी गिलास जो है शीशे का अगर चटक जाता है, मतलब क्रैक हो जाता है, जब बहुत ही गर्म पानी जो है उसमें भरा जाता है, तो ऐसा क्यों होता है? आपने देखा होगा चाय वगैरह अगर गर्म आपने डाल दी किसी कांच के गिलास में तो वो टूट जाता है। इसका कारण क्या होता है? क्योंकि दोस्तों जो ऊष्मा है वो अच्छे से पास नहीं हो पाती उस गिलास में, क्योंकि जो गिलास होता है ये एक गुड कंडक्टर नहीं होता हीट का, ठीक है। तो ऐसे इसलिए होता है। Gas is a bad conductor of heat. Heat अच्छे से निकल नहीं पाती है और फिर जो ग्लास है टूट जाता है। आ गया इम्पोर्टेंट सेक्शन, ठीक है, history. Which language was adopted for preaching in Mahayana Buddhism? Mahayana Buddhism जो है, हीनयान और महायान, इनको दोनों को अच्छे से देख लेना, जो बौद्ध धर्म है। तो इसमें संस्कृत जो है हमें देखने को मिली है, महायान बुद्धिज़्म जो है तो Sanskrit. The Greek ambassador in the court of Chandragupta Maurya was, तो चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में यूनानी राजदूत कौन था? उस टाइम होता था मेगास्थनीज, ठीक है। तो डी ऑप्शन सही है। मेगास्थनीज जो है इसने इंडिका भी लिखी है, जिसमें चंद्रगुप्त मौर्य या फिर इंडिया के बारे में वर्णन किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the Mughal ruler Bahadur Shah द्वितीय was exiled by British and sent to. Mughal बादशाह बहादुर शाह द्वितीय को अंग्रेजों द्वारा निर्वासित किया गया और भेजा गया। तो इनको दोस्तों रंगून भेजा गया था। ये अठारह सौ अट्ठावन की बात है। जब अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में इन्होंने भाग लिया, इनको लीडर बनाया गया था, तो अंग्रेजों ने दमन किया अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का और इन्हें रंगून भेज दिया था, ठीक है। आज के टाइम में जो आप कह सकते हैं म्यांमार है, ठीक है, बर्मा की राजधानी रंगून हुआ करती थी उस टाइम। Who built Char Minar? Char Minar किसके द्वारा बनाई गई है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बार बार यहाँ से क्वेश्चन आता है। तो ये कुली कुतुब शाह के द्वारा बनाए बनाई गई है और ये आपको हैदराबाद में देखने को मिलती है। तो ये भी आपको ध्यान से लोकेशन याद रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आप सभी के लिए, इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। जिसका आंसर सबसे पहले आएगा उसको free of cost study material मिलेगा काफ़ी सारा। The first national leader to attack the salt tax in Indian legislature was. भारतीय विधायिका में नमक पर, नमक कर पर आक्रमण करने वाले प्रथम राष्ट्रीय नेता थे। तो ये रहे हैं जो महात्मा गांधी हैं उनके गुरु, पॉलिटिकल गुरु गोपाल कृष्ण गोखले। तो ए ऑप्शन बिल्कुल सही है। ठीक है, एक क्वेश्चन आप सभी के लिए पूछ लेता हूँ। ये क्वेश्चन मुझे थोड़ा सा इंपॉर्टेंट लगा और नया लगा, इसलिए मैंने इसका आंसर आपको बता दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी के लिए पुट करता हूँ। क्वेश्चन है, the first weekly paper published by the Indian National Congress in 1889 was. तो अठारह सौ नवासी में जो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस है उसके द्वारा साप्ताहिक समाचार पत्र जो है कौन सा प्रकाशित किया गया था? तो आंसर बताइए फटाफट कमेंट बॉक्स में, और जिसका आंसर सबसे पहले आएगा उसको व्हाट्सएप के थ्रू दोस्तों काफ़ी सारा सपोर्ट मिलेगा HP STUDIES टीम की तरफ से। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर कोई भी आपका डाउट क्वेरी क्वेश्चन हो तो मैसेज ज़रूर करिए nine eight one six four zero one seven six seven. जय हिंद, जय हिमाचल।